नमस्कार, मैं हूं शक्ति प्रकाश। न्यूज एट सेवन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं राजनीतिक गलियारे की खबर से। बोचहां उपचुनाव में आरजेडी को बड़ी जीत मिली है। आरजेडी उम्मीदवार अमर पासवान ने छत्तीस हजार से ज्यादा वोट से बीजेपी कैंडिडेट बेबी कुमारी को करारी शिकस्त दी है। इस नतीजे के बाद आरजेडी बीजेपी और जेडीयू पर हमलावर नजर आ रही है। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
मैं तमाम जनता आज जिन्होंने मुझे वोट नहीं भी दिया है, तमाम जनता और जो हमें हमारे समर्थक हैं, हमारे वोटर्स हैं, मैं तमाम लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं और मैं निष्पक्ष यहाँ पे ईमानदारी के साथ आपके लिए काम करूंगा।
बोचहा उपचुनाव में आरजेडी ने बाजी मार ली। लालटेन पर बोचहा की जनता ने भरोसा जताया है। इस उपचुनाव में ना तो कमल कोई कमाल दिखा सका और ना ही वोटरों को नाव की सवारी पसंद आई। तभी तो जनता ने आरजेडी उम्मीदवार अमर पासवान को भारी मतों से विजयी बना दिया। आरजेडी की जीत से पार्टी के नेता और कार्यकर्ता बेहद खुश हैं। मौका खुशी का है तो जश्न भी मनाया जा रहा है। तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर बोचहा के मतदाताओं को शुक्रिया कहा है। तेजस्वी ने अपने ट्वीट में बिहार की डबल इंजन सरकार पर जमकर निशाना साधा है। जीत से ठीक पहले आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसे जनता की जीत करार दिया है और बीजेपी जेडीयू पर जमकर निशाना साधा।
इस महान जनता को राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से हम सब धन्यवाद ही देते हैं, स्वागत भी करते हैं और भविष्य की राजनीति में इसी तरह आम जनता की एकता बनी रहेगी तो तेजस्वी के नेतृत्व में एक प्रभावशाली, गतिशील, संवेदनशील, जो आम जनता की जन समस्याओं की भावनाओं को समझ करके नीतीश अब तो जबरदस्ती कुर्सी पर बैठे हैं, यदि संदेश को सचमुच समझे और थोड़ा थोड़ा समझ रहे हैं। नालंदा के उनका भ्रमण, कभी राष्ट्रपति, कभी उपराष्ट्रपति, कभी फलाना, कभी राज्यसभा, आप लोग देख नहीं रहे हो क्या?
वहीं आरजेडी की इस जीत पर जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने आरजेडी को बधाई दी है। साथ ही उन्होंने बीजेपी पर जमकर कटाक्ष किया है।
सहनी को आपने हटाया, फिर मांझी को आप डिस्टर्ब कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप नीतीश कुमार को भी खंजर भोंकने की तैयारी कर रहे हैं। तो नीतीश कुमार जी और सरकार और बीजेपी के बीच सब कुछ अच्छा नहीं है, तो चुनाव कहां से आप जीते? और आरजेडी की जीत नहीं है, ये जीत सहानुभूति की जीत। ये जीत आपने जो समाज के अन्य वर्गों को दु, दिल दुखाया, निषादों को दिल दुखाया, दलितों का दिल दुखाया, रमे राम जी को आपने दिल दुखाया, आप भूमिहार समाज को आपने दिल दुखाया, ये सारा सीक्वेंस एक हो गया। सब लोग वहां पे एक हो गए कि इसके घमंडी बीजेपी को खत्म करना है। पहले आप इसको समझ लो, ये किसी की जीत नहीं है, ये जीत है बीजेपी के घमंड की।
इस हार पर बीजेपी अब समीक्षा की बात कर रही है, लेकिन बीजेपी प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा है कि इस जीत हार का सरकार पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है।
देखिए, उपचुनाव से इसका आकलन नहीं किया जा सकता है। स्थानीय मुद्दे भी बहुत सारे होते हैं उपचुनाव में, कोई राष्ट्रीय मुद्दा नहीं होता है, कोई प्रदेश स्तर का मुद्दा नहीं होता है, किसी पार्टी का भविष्य भी उसके माध्यम से या किसी सरकार का भविष्य नहीं तय होता है। इसलिए स्थानीय स्तर पर हो सकता है कि कुछ जातीय समीकरण कोई इस प्रकार का जो है से रहा हो जिससे, लेकिन उसके बावजूद मैंने कहा कि हार हार होती है। इस हार की हम समीक्षा करेंगे और क्या कारण रहा है उन कारणों को, कमियों को हम दूर करेंगे। हम अपने आप को सावधानी बरतेंगे और सचेत भी होंगे।
Deswa News के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
बोचहा के बाद अब बात पश्चिम बंगाल उपचुनाव की। बंगाल में बिहारी बाबू यानी शत्रुघ्न सिन्हा को बड़ी जीत मिली है। शत्रुघ्न सिन्हा आसनसोल लोकसभा सीट से दो लाख से ज्यादा वोट से जीत गए हैं। वहीं बीजेपी से टीएमसी में आए बाबुल सुप्रियो ने बालीगंज विधानसभा सीट से जीत हासिल की है। इस जीत के बाद बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा है कि हमारे प्रदर्शन ने सबको खामोश कर दिया है। वहीं इस जीत पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने वोटरों को धन्यवाद दिया है। अब बात भगवान बुद्ध के तपोभूमि की। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बोधगया में एक सौ सैंतालीस करोड़ पचपन लाख चौसठ हजार रुपये की लागत से अठारह हजार वर्ग फीट में बने सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन किया। इस सांस्कृतिक केंद्र में कई तरह की सुविधाएं हैं और इसे इंटरनेशनल मानक के मुताबिक तैयार किया गया है ताकि यहां विभिन्न देशों की बैठक, इंटरनेशनल सेमिनार और कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जा सके। साथ ही साथ टूरिज्म को भी बढ़ावा दिया जा सके।
उद्घाटन के बाद सी एम नीतीश कुमार महाबोधि मंदिर पहुंचकर पूजा अर्चना की। इस मौके पर डिप्टी सी एम तारकिशोर प्रसाद, उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन सहित कई नेता मौजूद रहे। इसके बाद सी एम ने जीविका दीदियों और बौद्ध भिक्षुओं को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने जीविका दीदियों से शराबबंदी कानून को लागू करने में काम करते रहने की अपील की।
जो लोग भी आएंगे बड़ी खुशी होगी। तो मुझे खुशी है कि थोड़ा वक्त तो लगा है लेकिन अब बन गया है और ये मुझे खुशी है। और इसके लिए आप समझ रहे हैं कि जो कुछ भी जो इसके ठीक बगल में जो विशिष्ट अतिथि गृह का बनाया जा रहा है, जिसकी हमने चर्चा कर दी कि लोग आ करके देखेंगे, तो वो कभी सौ कमरे का है और वो भी बन करके जल्दी से जल्दी तैयार होगा। आज भी जो हमने उसको देख लिया है, जो निर्माणाधीन है, उसमें पहुंचने का रास्ता ठीक से बनना चाहिए, उसके मेंटेनेंस के लिए पूरा काम करना है। एक एक चीज का उसके बारे में जो हम लोगों का आइडिया था और जो हमारा कंसेप्ट था उसी के हिसाब से हमने आज फिर लोगों को बता दिया है। और आज लोगों ने मुझे कहा है इसको अगले वर्ष पूरा करने वाले थे, लेकिन हमने आग्रह किया है कि भाई उसको आप इस बार इस साल पूरा कर दीजिए, लोग यहाँ पर आते हैं।
मुजफ्फरपुर में एक बार फिर से चमकी बुखार के मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है। एस के एम सी एच में चमकी बुखार के पांच नए मरीज भर्ती किए गए हैं। वहीं दो बच्चों में ए ई एस की पुष्टि हुई है। इस तरह से बीमार बच्चों का आंकड़ा बढ़कर चौदह पहुंच गया है, जबकि अब तक इस साल दो बच्चों की मौत इस बीमारी से हो चुकी है। जो बच्चे अभी बीमार हैं उनका इलाज एस के एम सी एच में चल रहा है। बता दें कि बीते कई सालों से उत्तर बिहार के मुजफ्फरपुर और इससे सटे जिले सीतामढ़ी, शिवहर, मोतिहारी, समस्तीपुर और वैशाली में इस बीमारी का आतंक देखने को मिलता रहा है। इस बीमारी से कई बच्चों की मौत होते रही है। हालांकि पिछले दो सालों में ए ई एस का प्रभाव बहुत कम देखने को मिला, लेकिन इस साल बढ़ती गर्मी को कारण मानते हुए अप्रैल की शुरुआत से ही बीमारी ने फिर से पैर पसारना शुरू कर दिया है।
देखिए, जनवरी दो हज़ार बाईस से लेकर अभी तक मुजफ्फरपुर जिला एवं उसके पेरिफेरी डिस्ट्रिक्ट अन्य जिलों के कुल चौदह केस आए हैं, जिसमें सात केस मुजफ्फरपुर जिला का है और सात अन्य जिलों से हैं। चौदह में अभी एक बच्चे का इलाज पीकू में चल रहा है, ग्यारह बच्चे डिस्चार्ज हो गए हैं। दो बच्चों की मौत हुई है। एक बच्चे की मौत जनवरी में हुई, जैसा कि आपको मालूम है। दूसरा बच्चा की मौत जो कि हाजीपुर का था, यानी दोनों ही बच्चे, जो एक मुजफ्फरपुर, ये एक हाजीपुर और एक सीतामढ़ी के बच्चे की मौत हुई थी। कुल मिला जुला करके ये चौदह केस में ग्यारह बच्चे ऐसे हैं जो कि स्वस्थ होकर के अपने घर चले गए हैं। आज के डेट में एक बच्चे का पीको में इलाज चल रहा है, तीन सस्पेक्टेड बच्चे भी हैं। कुल मिला जुला करके स्थिति नियंत्रण में है और इसके लेकर के व्यापक तैयारियां सुनिश्चित की गई हैं। खासकर जागरूकता कार्यक्रम टोला स्तर, गांव स्तर और पंचायत स्तर पर लगातार चलाया जा रहा है।
और अब बात रमजान की। रमजान के महीने में मुसलमान भाई पूरे महीने रोज़ा रखते हैं और रोज़ेदारों के लिए शीर चाय विशेष महत्व रखता है। कई जगहों पर शीर चाय पीने के लिए रोज़ादार जुटते हैं। पटना के सब्जी बाग में भी शीर चाय पीने के लिए बड़ी संख्या में लोग आते हैं। पेश है एक खास रिपोर्ट।
रमज़ान के पाक महीने में अफ्तार के बाद लोग सीधे शीर चाय का लुत्फ उठाने पटना के सब्जी बाग इलाके के मोहम्मद हैदर के शीर चाय दुकान पर पहुंचते हैं। तस्वीरें हम आपको सीधे पटना के सब्जी बाग इलाके के मोहम्मद हैदर के चाय दुकान से दिखा रहे हैं, जहां बड़ी शिद्दत से और लगन से जुटकर मोहम्मद हैदर इस शीर चाय को तैयार करते हैं। हम सीधे बात करते हैं मोहम्मद हैदर साहब से। हैदर जी, किस तरह से यह चाय तैयार होता है?
इस चाय में बहुत टाइम लगती है, कम से कम आठ घंटे के बाद तैयार होती है। और इसमें कम से कम चाय पत्ती को कम से कम चार घंटा पकाने पड़ता है खूब। तोड़िएगा उसमें कलर निकलता है। उसके बाद फिर दूध खौलाने के बाद काजू, किशमिश, अखरोट, पैसा बादाम, यही सब दे के खौलाना पड़ता है।
अच्छा, इसकी जो पत्ती होती है वो आम पत्ती होती है या वो भी कुछ स्पेशल होती है?
वो स्पेशल पत्ती होती है।
उसे कहाँ से मंगाते हैं?
हमने कौन सी स्टोर है चाय पत्ती का, पालिका का बगल में, वहीं से लाते हैं।
तो इस कहीं ना कहीं इस आठ घंटे के समय में जब आप चाय बनाते हैं या तैयार करते हैं तो पूरा परिवार का सहयोग रहता होगा।
जी हाँ, घर में सब मर मसाला पीसते हैं, काजू किशमिश सब जो है सील पे पीसते हैं, या हम लोग बाले बच्चे मिल के चाय बनाते हैं और बेचते हैं, रात में तैयार करते हैं।
कितने सालों से आप यह दुकान लगा रहे हैं?
हम तो कम से कम यहाँ पर बयालीस साल से चाय बेच रहे हैं। मेरी उम्र बासठ साल हो रही है, बीस साल से हम चाय बेच रहे हैं।
अच्छा, एक सवाल है कि एक महीना रमज़ान का होता है, उस समय आप शीर चाय बेचते हैं और बाकी के ग्यारह महीने घर परिवार कैसे चलता है?
ग्यारह महीने में चाय की दुकान रहती है, यहीं पर चाय बेचते हैं, लोकल चाय बेचते हैं दूध का, बारह महीना।
यहीं पर लोकल चाय,
एक महीने यहाँ पर सिर्फ चाय बेचते हैं, उसी से परिवार चलती है और बाल बच्चे सब लोग कमाते हैं, सब अपने अपने काम में रहते हैं।
दो साल तो कोरोना के समय कारोबार पूरी तरह से ठप हो गया होगा।
एकदम कहानी ख़त्म हो गया था, यानी खाने खाने पर आफत आ गया था।
कर्जा गुआम करके खाया है। तीन साल देखिए, अल्लाह ने चाहा तो कर्जा टूट जाएगा सब।
देखिए, साफ तौर से यही वह शीर चाय है जिसे करीब आठ घंटे की कड़ी मेहनत के बाद मोहम्मद हैदर अपने पूरे परिवार के साथ मिलकर तैयार करते हैं। साफ तौर से मोहम्मद हैदर ने बताया है कि अपने पूरे परिवार के सहयोग से वह आठ घंटे की कड़ी अथक मेहनत के बाद इस शीर चाय को तैयार करते हैं। और साफ तौर से यहाँ शाही शीर चाय का रेट जो है पंद्रह रुपये रखा गया है। रॉयल टी स्टॉल के नाम से इनकी जो है दुकान यहाँ पर चलती है और अमूमन ग्यारह महीने ये आम चाय लोगों को सर्व करते हैं। देखिए, जिस तरह से जैसे ही लोग का भीड़ यहाँ जुटना शुरू हो जाता है, इनके परिवार के लोग ही इस पूरे दुकान को संभालते हैं, लोगों को शीर चाय देते नजर आते हैं।
बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है।
अफ्तार के बाद सीधे यहीं चले आते हैं।
हाँ, हर साल आकर पीता हम, बराबर पीता है। शीर चाय बहुत बढ़िया, फाइन।
कहाँ से आए हैं?
मैं केरला केरला से पटना में जॉब करता है।
केरला से। और पटना? अच्छा, सीधे अफ्तार के बाद यहाँ पहुँच जाते हैं।
ओके, हाँ हाँ, पहुँच जाता है।
क्या कुछ कहेंगे, कितनी ठंडक देती है यह चाय?
बहुत, हर साल वेट करते हैं इस चाय का।
क्या कुछ कहेंगे,
हर साल बेसब्री से वेट रहता है रमजान रमजान आने का। बस शीर चाय पीते हैं बस।
आखिर मोहम्मद हैदर के इस शीर चाय में क्या कुछ खास है?
खास बहुत अच्छा लगता है और क्या, बनाने का तरीका अच्छा।
लगभग कितने कप चाय बिक जाते हैं हैदर साहब?
दो हज़ार कप चाय बिक जाती है।
तो प्रतिदिन दो हज़ार कप चाय पटना के सब्जी बाग के इस इलाके में बिक जाती है और कहीं ना कहीं इस शीर चाय को बनाने में आठ घंटे की कड़ी मेहनत लगती है। साफ तौर से मोहम्मद हैदर कहते हैं कि पूरे परिवार के साथ मिलकर इस शीर चाय को वह कड़ी मेहनत के साथ तैयार करते हैं और लोग बाग सीधे सब्जी बाग इलाके में मोहम्मद हैदर की दुकान पर इस शीर चाय का लुत्फ उठाने पहुंच जाते हैं। Deswa News के लिए पटना से मैं नीरज त्रिपाठी।
इस बुलेटिन में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल deswa news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब कर लें। साथ ही हमारे Facebook पेज को लाइक करें और Instagram और Twitter पर हमें फॉलो करें। बहुत बहुत धन्यवाद।